So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। और गाइज लास्ट हमारा जो लेक्चर था उसमें हम लोगों ने काफ़ी सारी बातें की कि कैसे हम या हमारी वजह से कैसे हमारी पृथ्वी जो है, हमारी अर्थ, हमारा प्लेनेट जो है वो कैसे बीमार हो रहा है और ग्रीन रेवोल्यूशन या ग्रीन मूवमेंट जो है उसने कितना इम्पोर्टेंट, कितना वाइटल रोल प्ले किया है पृथ्वी के संरक्षण में। अलग-अलग संस्थाएँ और अलग-अलग लोगों के द्वारा कहे गए कोटेशंस को भी हमने देखा। फाइव रीज़न मांगे थे मैंने कि क्यों हमारी पृथ्वी ख़राब हो रही है हमारी वजह से, और उसके पाँच सॉल्यूशन मांगे थे। मैंने थोड़े से ज़्यादा कमेंट एक्सपेक्ट किए थे कि थोड़े से ज़्यादा कमेंट आएँगे, लेकिन आ, मेरी एक्सपेक्टेशन जितने आए नहीं। थोड़ा सा बुरा तो लगा, लेकिन कोई बात नहीं, हो जाता है। आ, आप में से बस यही रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि जिसने अभी तक पिछले वाले वीडियो पे अभी तक इस बात का कमेंट नहीं किया है, प्लीज़ कमेंट कीजिए, क्योंकि इससे रिगार्डिंग क्वेश्चन बहुत ही आसानी से इंग्लिश में आपका बन सकता है। अगर आज आप अपना एक क्वेश्चन ये प्रिपेयर कर लेते हैं तो हम ये मान लेंगे कि पूरे चैप्टर की कम से कम एक जीस्ट तैयार हो गई, एक पूरा का पूरा एक सारांश जो है कम से कम वो तैयार हो गया। अगर मान लीजिए कि प्रॉस सेक्शन में नहीं भी आता और राइटिंग सेक्शन में इससे रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन आ जाता है तो एटलीस्ट हम उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए तैयार हैं। तो गाइज प्लीज़ अगर मैं कोई भी काम देता हूँ या कुछ भी आपको करने के लिए कहता हूँ जो खास करके पढ़ाई से रिलेटेड हो, पर्सनल लाइफ का तो आप नहीं करेंगे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पढ़ाई से रिलेटेड अगर कोई चीज़ करने के लिए कहता हूँ तो प्लीज़ उसे थोड़ा सीरियसली लीजिए, सीरियसली लेकर के उसको ज़रूर परफॉर्म कीजिए। Thank you guys. तो स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर। एंड हाँ सॉरी, उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने पिछले मेरे लेक्चर पे कमेंट किया है और अपनी पूरी आ, जो भी आपके रीजंस थे, आपके अकॉर्डिंग जो बन सकते थे, जो सॉल्यूशंस बन सकते थे, वो आपने लिखे, मैंने पढ़े, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और अब हम आगे का देखते हैं अपना चैप्टर, ठीक है गाइस। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। James Smith, the president of the World Resources Institute. तो जेम्स स्मिथ जो है, जो कि प्रेसिडेंट थे वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट के, सेड द अदर डे, एक दिन उन्होंने कहा, we were saying that we are losing the forest at an acre a second, कि हम ये कह रहे हैं कि हम लोग खो रहे हैं एक एक जंगल, एक एक एकड़ का जंगल खो रहे हैं कितने समय में, एक सेकंड में, यानी हर सेकंड में एक एकड़ जंगल जो है वो खत्म हो रहा है। But it is much close to an acre and a half to a second. लेकिन जिस समय हम बात कर रहे हैं ना, तो ये कटाई जो है इतनी ज्यादा बढ़ती जा रही है कि जहां पर हमने एक एकड़ एक सेकंड का अंदाजा लगाया था ना, वहां डेढ़ एकड़ एक सेकंड में कट रहा है।
यानी कि हम कह तो रहे हैं, थ्योरेटिकली हम कह रहे हैं कि भाई एक एकड़ कट रहा है एक सेकंड में, लेकिन वास्तविकता ये है कि हम बहुत जल्दी वहाँ तक पहुँच चुके हैं, पहुँचने वाले भी नहीं, हम पहुँच चुके हैं जहाँ हर सेकंड में डेढ़ एकड़ जंगल को काटा जा रहा है। ये जेम्स स्पेथ ने कहा। Article 48 A of the constitution of India, तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, भारतीय संविधान का जो आर्टिकल है, आर्टिकल को अनुच्छेद कहते हैं शायद, एक बार चेक करके प्लीज मुझे बताना, अनुच्छेद कहते हैं आर्टिकल को, है ना, एक बार प्लीज चेक करके बताना मैं, क्योंकि अभी अंदाजे से लिख रहा हूँ, है ना। तो 48 ए जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, वो प्रोवाइड करता है, वो हमें उपलब्ध कराता है, the state shall endeavour to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife in the country. के स्टेट जो है, स्टेट का मतलब हमारा जो देश है, उसको प्रयास करना होगा कि वो प्रोटेक्ट करे, रक्षा करे और इंप्रूव करे, बेहतर करे एनवायरनमेंट को, और साथ ही साथ सुरक्षा करे फॉरेस्ट की। क्या करे साथ ही साथ? इंप्रूव करे, यानी इंप्रूव करने का मतलब तो हो गया बेहतर करे, बेहतर करे और साथ ही साथ सुरक्षा करे फॉरेस्ट की और वाइल्ड लाइफ की। वाइल्ड लाइफ का मतलब जितने भी ये वन्य जीव हैं, आपको पता है ना, वन्य जीवों को मारने पर बहुत कठोर दंड मिलता है भारतीय, भारत में। तो वाइल्ड लाइफ जो है उसकी भी, जो कंट्री की है, हमारे देश की है, उसकी सुरक्षा करे। But what cause endless anguish is the fact that laws are never respected nor enforced in India. लेकिन जो चीज सबसे ज्यादा पीड़ा पहुंचाती है या एंडलेस पीड़ा पहुंचाती है, अनंत दुख जो पहुंचाती है, ये तथ्य, ये फैक्ट के लॉज जो हैं, नियम या कानून जो हैं इंडिया में बन तो जाते हैं बहुत आसानी से, लेकिन ना तो उनका कोई सम्मान करता है और ना ही उन्हें सही तरीके से लागू किया जाता है। एनफोर्स का मतलब होता है किसी भी बने हुए कानून को लागू करना, तो ना तो लागू हो पाते हैं ना ही कोई रेस्पेक्ट करता है। एक इंसान हेलमेट इसलिए नहीं पहनता कि उसे अपनी सुरक्षा चाहिए कि भाई मैं गिरूं तो मर ना जाऊं। हेलमेट इसलिए पहनता है कि सामने कोई पुलिस वाले अंकल पकड़ ना ले, चालान ना काट दें, ठीक है। तो आदमी का मतलब इंडिया के अंदर लॉ का यही हाल है। बहुत सारे लॉज हैं जिनको लागू किया जाए तो शायद देश बहुत तरक्की कर सकता है, लेकिन फिर भी उन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता। मुझे उनमें से एक लगता है जो मुझे पर्सनली, अ, बहुत पीड़ा पहुंचाता है, वो है चाइल्ड लेबर, है ना। कि चाइल्ड लेबर एक ऐसा कानून है जिसके बहुत अच्छे प्रावधान है। आप उस आर्टिकल को पढ़ेंगे, अगर आप पढ़ेंगे कि, अ, बच्चों को कितनी सुरक्षा दी गई है संविधान के माध्यम से, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा कि अरे यार हमारा संविधान बच्चों के लिए इतना सोचता है। लेकिन वहीं पर जब आप किसी 10-12 साल के बच्चे को, अ, कप प्लेट धोते हुए देखते हो या ढाबे पर सर्विस करते हुए देखते हो, ऐसा कोई काम करते हुए देखते हो, तो आपको लगता है कि यार, लगता है ये केवल कानून की किताबों में ही पड़ा है, वास्तविकता में तो इम्प्लीमेंट हो ही नहीं पाया।
बहुत सारी चीज़ें हैं जो इम्प्लीमेंट हो रही हैं, उनके लिए आप सभी का, पूरे समाज का धन्यवाद। लेकिन जो चीज़ें इम्प्लीमेंट नहीं हो रही हैं और कानून में है, तो कम से कम हम अपने और किसी को नहीं रोक सकते तो खुद को तो रोक सकते हैं कुछ भी ऐसा काम करने से जो कानून के विरुद्ध हो, ठीक है। तो वन्य जीवों पर और इन पर हमला नहीं करना चाहिए, इन्हें नहीं मारना चाहिए। और जो आपकी संपत्ति में नहीं है और आपकी संपत्ति में है भी, ऐसे पेड़ पौधों को भी नहीं काटना चाहिए। For instance the constitution says, जैसे इंस्टेंस के लिए मान सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि दैट कास्टिज्म, कास्टिज्म का मतलब जातिवाद, अनटचेबिलिटी यानी अछूत जो प्रथा है वो, एंड बॉन्डेड लेबर और बंधुआ मजदूर शैल बी एबॉलिश्ड, इन्हें समाप्त कर देना चाहिए। But they flourish seamless, shamelessly even after 44 years of the operation of the constitution, यानी कि चौवालीस, 44 ईयर हो गए हमारे संविधान को काम करते हुए या संविधान के ऑपरेशंस को स्टार्ट हुए हुए, तब भी ये जो सारे के सारी चीजें हैं, क्या है, कास्टिज्म है जिसे जातिवाद कहते हैं, अनटचेबिलिटी अछूत प्रथा, प्रथा कह लीजिए आप इसे, वैसे प्रथा कहना ठीक नहीं है, बॉन्डेड लेबर बंधुआ मजदूर। आपको बहुत सारे लोग जो शहर में रहते हैं उनको लगता है कि सर बाउंडेड लेवल तो खत्म हो चुका है, नहीं हुआ है। कंस्ट्रक्शन साइट्स पे जाकर के देखिए, लोग जो हैं काफी राज्यों से, ठीक है, आप उड़ीसा का राज्य देख सकते हैं, आप झारखंड देख सकते हैं, आप छत्तीसगढ़ देख सकते हैं, आप बिहार देख सकते हैं, आप उत्तर प्रदेश के कुछ क्षेत्र देख सकते हैं, आप मध्य प्रदेश के कुछ क्षेत्र देख सकते हैं, आप राजस्थान के कुछ क्षेत्र देख सकते हैं कि वहां से लोगों को उनके परिवार सहित ही ले जाते हैं कि चलो साल भर के लिए इतना पैसा देंगे, और एक जगह से दूसरी जगह, और दिन में डे शिफ्ट और नाइट शिफ्ट उनसे काम कराया जाता है। यानी कि उन्हें केवल ये बोलते हैं कि क्या करना है तुम्हें, सोना ही तो है, हाँ तो सो जाना छह घंटे, और क्या है, बाकी खाना खा लो, आधा पौन घंटा एक घंटा रेस्ट कर लो, वापस काम पे आ जाओ, फिर काम से फिर फ्री हुए, खाना खा लो, सो जाओ दो चार छः घंटे, फिर आ जाओ काम पे। तो मतलब छः सात घंटे छोड़ करके, आठ घंटे भी छोड़ करके, पंद्रह पंद्रह घंटे, चौदह चौदह घंटे उनसे काम करवाया जाता है। ये वास्तविकता है, ये फैक्ट है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें आज तक भी समाप्त नहीं हुई, बल्कि बेशर्मी से फल फूल रही है। क्या हो रहा है इनका? बेशर्मी से फ्लोरिश हो रही है। फ्लोरिश का मतलब पनप रही है, फल रही है, फूल रही है, ठीक है। A recent report of our parliaments, हमारी पार्लियामेंट की जो भी रिसेंट रिपोर्ट आई है, estimates committee has highlighted the near catastrophic depletion of India's forest over the last four decades. Four decades का मतलब हो गया फोर्टी इयर्स, ठीक है।
तो अभी अभी जो कमेटी बनी है उसने एस्टिमेट करके ये बताया, हाईलाइट किया है, इस चीज़ पर जोर दिया है कि लगभग गंभीर रूप से विनाश हो रहा है या नष्ट किया जा रहा है इंडिया के फॉरेस्ट को पिछले 40 साल से, यानी पिछले 40 सालों से बहुत ही गंभीर क्षति या बहुत ही गंभीर विनाश किया जा रहा है फॉरेस्ट का पिछले 40 सालों के अंदर ये देखने को मिला है। India, Bharat, according to reliable data, reliable मतलब विश्वसनीय, ऐसा डेटा जिस पर विश्वास किया जा सके, विश्वसनीय, हाँ ठीक है, विश्वसनीय है। हिंदी लिखने में कई बार क्या कंफ्यूजन हो जाता है। तो रिलायबल डेटा है, विश्वसनीय जो डेटा है उसके अकॉर्डिंग इंडिया जो है it's is losing its forest at the rate of 3.7 million acres a year, यानी कि भारत जो है अपने जंगलों को खो रहा है लगभग 3.7 मिलियन एकड़ एक साल के अंदर। लार्ज एरियाज, बड़े-बड़े एरियाज जो हैं officially designated as forest land, जिन्हें ऑफिशियली बताया गया है कि भाई ये फॉरेस्ट लैंड्स हैं जिन्हें ये डेजिग्नेशन दी गई है, डेजिग्नेशन का मतलब है ये पद दिया गया है, आर ऑलरेडी वर्चुअली ट्रीलेस, यानी कि जिन्हें जंगल कहा गया है ऑफिशियली कि भाई ये जंगल है, यहाँ पर किसी भी प्रकार का पेड़ काटना, कटी हुई पेड़ की जो लकड़ियां वगैरह इन्हें उठा के ले जाना या इन लकड़ियों को काट के बेचना, ये सब पूर्ण रूप से प्रतिबंधित है क्योंकि ये जंगल है, ये एक फॉरेस्ट है। वो पहले ही ट्रीलेस हो चुके हैं, यानी उनमें पेड़ बचे ही नहीं। The actual loss of forest is estimated to be about 8 times the rate indicated by government statistics. तो यानी गवर्नमेंट जितना बता रही है उससे 8 गुना ज्यादा, 8 टाइम्स जो रेट है वो बढ़ गई है। रेट यानी कि उसकी गति जो है, यानी कि आप उसकी दर बोलते हो ना आप रेट, तो दर जो है वो बढ़ गई है, यानी कि जो गवर्नमेंट जो आंकड़े बताती है उससे 8 गुना ज्यादा पेड़ काटे जा रहे हैं, वास्तविकता ये है। ठीक है गाइस, तो इसे वास्तविकता यहां पर माना जाना चाहिए। A 3 year study using satellites and aerial photography conducted by the United Nations. तो एरियल फोटोग्राफी यानी ऊपर से पृथ्वी का पूरा जब फोटो लेते हैं, तो 3 साल की स्टडी की गई है सैटेलाइट्स यानी कि इस तरह के उपग्रह जो हैं उनकी माध्यम से, उनकी मदद से, और इनसे ये पता चला है एरियल फोटोग्राफी जो कंडक्ट की गई थी यूनाइटेड नेशंस ने, वार्न्स, वार्न्स का मतलब क्या है, और ये जो सूचना है ये हमें चेतावनी देती है, ये वार्निंग देती है, चेतावनी दे रही है that the environment has deteriorated so badly के पर्यावरण जो है वो पूरी तरह से बुरी तरह से बर्बाद हो रहा है, सो बैडली बहुत बुरी तरह से, that it is critical, critical के यानी क्रिटिकल का मतलब क्या है कि यानी बहुत ही नाजुक स्थिति है in many of the 88 कंट्रीज, 88 कंट्रीज जो हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा मुश्किल या बहुत ही ज़्यादा नाजुक हालात हो चुके हैं, पेड़ों की इतनी ज़्यादा कटाई की जा रही है। इन्वेस्टिगेटेड यानी कि 88 कंट्रीज जिनमें इन्वेस्टिगेशन किया गया था, यानी कि जिनमें जांच की गई थी, वहाँ पर अलार्मिंगली यानी कि बहुत ही गंभीर रूप से वहाँ चेतावनी उन देशों को दी गई है कि भैया आपके यहाँ पर जो लैंड है उसमें आप सरकारी आंकड़ों में तो कुछ भी बोल दो, लेकिन फोटो में तो हकीकत सामने आ ही जाएगी ना। आप बता रहे हो कि यहाँ लैंड है, लैंड है ही नहीं वहाँ पे। <laughs> पता पड़ेगा यहाँ पे फॉरेस्ट था साहब, यहाँ पे हमारे इतने सारे पेड़ हैं, इतने सारे जीव जंतु रहते हैं, वहाँ जाके देखा तो बंजर भूमि पड़ी है जहाँ तक आँख जाए वहाँ तक। ठीक है, एक अभी बहुत ही एक विचित्र घटना सुनने में आई थी। एक लड़की ने कंप्लेन कर दी कि मेरे घर के पास से कुआं चोरी हो गया। कुआं समझते हो, वेल जिसको हम बोलते हैं, कुआं जानते हैं सभी लोग, हम सभी भारतीय हैं। कुआं चोरी हो गया तो वास्तविकता ये थी कि सरकार ने पैसा दिया था वहाँ पर कुआं बनाने के लिए और उस कुएं का पैसा लोग खा गए, जो भी एक्स वाई जेड जिसने भी खाया मुझे नहीं पता, खा गए लोग और कुआं नहीं बनाया। तो उसने जाकर के थाने में कंप्लेन कर दी। अब कागजों में तो कुआं है, <laughs> कागजों में तो कुआं है, और वो सारे कागज उसने आरटीआई के थ्रू निकलवाए, राइट टू इंफॉर्मेशन 2005 एक्ट, उसके थ्रू निकलवाए कि भाई मुझे वो सारे के सारे कागज़ दो। कागज़ उसे दिए गए, वो कागज़ लेके वो थाने चली गई कि साहब मेरे घर के पास कुआं था, चोरी हो गया, <laughs> कोई कुआं उठा के ले गया। अब पुलिस वाले सोचे यार कुआं कैसे कोई उठा के ले जा सकता है, लेकिन कागज़ों में कुआं है और सरकारी कागज़ों में है तो मानना पड़ेगा कि वहाँ कुआं है। अब वो वहाँ जाकर के दिखा रही है कि देखो यहाँ पे मेरा कुआं था, कोई उठा के ले गया। <laughs> तो पुलिस वाले बोले भाई क्या करें, वो अधिकारियों से जाके बात करी, बोले साहब क्या करें इस स्थिति का, कुआं चोरी हो गया। तो उसे कहा गया कि आपका कल आपका कुआं आ जाएगा, आप निश्चिंत रहिए, कल आपका कुआं हम ढूंढ के ले आएंगे कहीं से भी। फिर कहते हैं रातों रात वहाँ पे कुआं खुदवाया गया और उसकी पूरी बाउंड्री वॉल वगैरह बनवाई गई। लेकिन उस लड़की की सूझबूझ जो है, मतलब शानदार, लाजवाब, इतनी, इतना दिमाग <laughs> कहाँ से आया होगा उसमें कि मेरा कुआं चोरी हो गया, और जाकर के उन्हीं से कागज़ ले लिए अफसरों से कि साहब आपने कहा था ना कि कुआं, हाँ साहब ये रहे, ये लो कागज़, आपके कुएं के कागज़ ये रहे, ठीक है साहब। जाकर के कंप्लेन कर दी कि साहब कुआं चोरी हो गया। <laughs> तो ये भी हो जाता है कई बार, है ना। There can be no doubt that the growth of world population is one of the strongest factors distorting the future of human society. इसको कहने में कोई डाउट नहीं हो सकता, ये बात कहने में कि जिस तरीके से विश्व की जनसंख्या बढ़ रही है, ये एक बहुत ही मजबूत या बहुत ही गंभीर कारण है, फैक्टर है, जिसकी वजह से बिगड़ रहा है या तोड़ मरोड़ रहा है फ्यूचर ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, यानी कि मानव समाज में जो भी समस्याएं आ रही है उसका एक कारण ये भी है तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या। It took mankind more than a million years to reach the first billion.
पहला एक बिलियन पहुँचने में बहुत सैकड़ों साल लग गए थे, हजारों साल लग गए थे इंसानों को। That was the world population around the year 1800। ये उस समय की वर्ल्ड पॉपुलेशन की बात की जा रही है जब 1800वीं सदी चल रही थी। बाय द ईयर 1900, लेकिन 100 साल पूरे होते होते 1900 आते आते अ सेकेंड बिलियन वॉज एडेड, एक बिलियन और जुड़ गया। एंड द ट्वेंटियथ सेंचुरी, और 20वीं शताब्दी में हैज एडेड 3.7 बिलियन पॉपुलेशन, यानी कि विश्व की पॉपुलेशन में कितने लोग जुड़ गए, 3.7 बिलियन लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं। यानी कि जैसे जैसे समय बढ़ रहा है वैसे वैसे जनसंख्या वृद्धि की दर भी बढ़ती जा रही है। जनसंख्या तो बढ़ ही रही है लेकिन जनसंख्या वृद्धि की दर भी बढ़ रही है, ऐसा कहा जा रहा है। The present world population is estimated at 5.7 billion, और आज की अगर हम पॉपुलेशन देखें वर्ल्ड की तो 5.7 बिलियन है। Every 4 days the world population increases by 1 million, और हर 4 दिन में इस विश्व की जनसंख्या, पृथ्वी की जनसंख्या 1 मिलियन बढ़ रही है, 1 मिलियन और ज्यादा हो जाती है। Thus development is the best contraceptive, but development itself may not be possible if the present increase in numbers continues. तो डेवलपमेंट जो है यानी कि विकास जो है वो एक बहुत ही अच्छा कॉन्ट्रासेप्टिव हो सकता है, यानी कि गर्भ निरोधक तो बेसिक, अ, सेंस में इसे कहा जाता है कॉन्ट्रासेप्टिव का। कॉन्ट्रासेप्टिव का मतलब है यहाँ पे रक्षक, यानी कि मनुष्यों की रक्षा करने वाला कौन हो सकता है? कॉन्ट्रासेप्टिव क्या है? डेवलपमेंट हो सकता है, लेकिन डेवलपमेंट खुद भी शायद तक इतना संभव नहीं हो पाएगा, यानी डेवलपमेंट ही नहीं हो पाएगा अगर present increases in the number continues, यानी कि वर्तमान में जिस तरीके से नंबर, जनसंख्या के नंबर बढ़ते जा रहे हैं, वैसे अगर नंबर ही बढ़ते रहे तो जिस तरीके से हम डेवलपमेंट करने की सोच रहे हैं उस डेवलपमेंट को करना भी संभव नहीं हो पाएगा, वो डेवलपमेंट भी नहीं हो पाएगा। द रिच गेट रिचर, अमीर व्यक्ति जो है अमीर हो रहे हैं। The poor beget children which condemns them to remain poor, और पुअर लोग जो हैं उनके बच्चे बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें एक अभिश्राप मिल रहा है कि वे गरीब के गरीब ही रह रहे हैं। More children does not mean more workers, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करने का मतलब ये नहीं कि ज़्यादा से ज़्यादा काम करने वाले लोग हों। Merely more people without work, बल्कि इसका अर्थ ये निकलेगा कि ज़्यादा ऐसे लोग होंगे जिनके पास करने के लिए काम ही नहीं होगा, बेरोजगारी ज़्यादा बढ़ेगी। विदाउट वर्क का मतलब क्या हो गया? बेरोजगारी, सीधी सी बात है।
अगर ज़्यादा बच्चे होंगे तो बेरोजगारी बढ़ेगी, ज़्यादा अगर पॉपुलेशन होगी और रोजगार कम होगा तो क्या होगा, बेरोजगारी बढ़ेगी, सीधी सी बात है। यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं कि गाँवों में पहले क्या होता था, ह्यूमन सोर्स को बहुत बड़ा सोर्स माना जाता था। एक व्यक्ति जिसके पास आप ये मान के चलो कि 100 बीघा खेत है, अब बीघा और एकड़ कितना होता है वो आप देख लेना, मैं बीघा, मैं राजस्थान से हूँ तो हमारे यहाँ बीघा में बात होती है, एकड़ में बात नहीं होती, ठीक है। और शहरी क्षेत्र में बात करो तो हमारे यहाँ गज में बात होती है, स्क्वायर फीट में बात नहीं होती, ठीक है। तो इसलिए मैं बीघा में ही बात कर रहा हूँ। तो किसी के पास अगर 50 बीघा खेत है और उस खेत में काम करने वाला वो है, उसकी पत्नी है, केवल इतने ही लोग हैं, तो वो ये सोचता है कि अगर मेरे 7-8 बच्चे होंगे तो ये 50 के 50 बीघा खेत के अंदर मैं खेती कर सकता हूँ और मैं अमीर बन जाऊंगा। तो उस समय की सोच के हिसाब से उस तरह का जो माइंडसेट था वो था कैसा कि भाई ह्यूमन पॉपुलेशन या ह्यूमन रिसोर्स जो है उसको वो सेंटर में रख के और अपनी फैमिली प्लानिंग करते थे। अब स्थिति वैसी नहीं है, क्योंकि वहां से 4 पीढ़ी आगे आ गए। अब हम लोग एक मिनट के लिए मान के चलते हैं, कल्पना करके चलते हैं, तो उसने पहले 7-10 बच्चे उसके हुए, तो अब एक बच्चे के पास क्या है, 5 बीघा। भाई अगर पाँच दसों बच्चों में अगर खेत बटा तो अब तो एक के पास तो 5 बीघा ही बचा ना। उससे सेकंड जनरेशन पे आए, उन्होंने भी 5-5 बच्चे पैदा किए, तो अब एक एक के पास एक एक बीघा है। अब उनके भी अगर वो भी अगर ऐसे ही सोचेंगे कि भाई मेरे भी 8-10 बच्चे होने चाहिए, तो क्या भाई 100-100 गज के प्लॉट बांटेगा क्या उस पर? <laughs> एक बीघा तो कुल खेत है तेरे पास, काई में चाहिए तेरे को ह्यूमन रिसोर्स, क्यों चाहिए? एक बीघा में खुद कर ले खेती, नहीं हो सीर पे दे दे, <laughs> लेकिन कम से कम सत्यानाश मत कर पॉपुलेशन को इंक्रीज करके। तो ये एक माइंडसेट होता था लोगों का, जिसकी वजह से यहाँ पे ये बात कही गई है। एक गरीब आदमी अगर ये सोचता है कि मेरे ज़्यादा बच्चे होंगे, सब कमाने जाएंगे तो ज़्यादा पैसा घर में आएगा, ऐसा नहीं, क्योंकि उन सबकी नौकरी लग जाएगी क्या, उन सबको कहीं ना कहीं कोई ना कोई रोजगार मिल जाएगा क्या? बड़ा सवाल ये है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये है। It is not suggested that human beings be treated like cattle and compulsorily sterilized, यानी कि ये जो है सजेस्ट नहीं किया जा सकता कि इंसानों को इस तरीके से ट्रीट किया जाए या इंसानों के साथ इस तरीके से व्यवहार किया जाए जैसे कि वो कोई पशु पक्षी हों, और कंपल्सरीली और निश्चित तौर पर स्टेरिलाइज का मतलब होता है नसबंदी किया जाना चाहिए, या फिर आप ये कह सकते हैं कि पॉपुलेशन ग्रोथ पे रोकथाम लगानी चाहिए। इसीलिए I think ये स्लोगन 1999 का है, मैं एग्जैक्टली तो ध्यान नहीं है, हम दो हमारे दो वाला जो स्लोगन है, एक बार प्लीज़ मेरे को देख के कमेंट करना, हम दो हमारे दो वाला स्लोगन कब से आया है। जहाँ तक मुझे लगता है ये, अ, 2000 के आसपास का ही है, 1999 का ही होना चाहिए मेरे हिसाब से। एक बार प्लीज़ चेक करके बता देना यार, अ, कमेंट कर देना। But there is no alternative to voluntary family planning without introducing an element of coercion.
The choice is really between control of population and perpetuation of poverty. There is no alternative to voluntary family planning, यानी कि इसका और कोई अल्टरनेटिव नहीं है, इसका और कोई विकल्प नहीं है। क्या नहीं है इसका और कोई विकल्प नहीं है वॉलंटरी फैमिली प्लानिंग कि आपको अपने परिवार की योजना करनी होगी, है ना, परिवार योजना कहते हैं उसे, तो परिवार नियोजन करना होगा विदाउट इंट्रोड्यूसिंग एन एलिमेंट, बिना किसी ऐसे साधन से। ऑफ कोएकिन का मतलब होता है जोर जबरदस्ती करे, यानी कि बिना कोई जोर जबरदस्ती करे इंसान को खुद को समझना होगा कि भाई मुझे अपनी फैमिली प्लानिंग करनी है, परिवार नियोजन करना है। The choice is really between control of population and perpetuation. ये जो चॉइस है ये दो चीजों के बीच में है, कंट्रोल ऑफ पॉपुलेशन यानी कि अपनी जनसंख्या को नियंत्रित करना, एंड परप्यूएशन और उसे स्थायी बनाए रखना, ऑफ पॉवर्टी गरीबी के अंदर, ठीक है। तो गरीबी के अंदर अपनी जनसंख्या को बढ़ाना, स्थायी बनाए रखना, अपनी कंट्रोल करना पॉपुलेशन को, ये बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है कि लोग इसके बारे में विचार करें और परिवार नियोजन की ओर आगे बढ़ें। The population is of India is estimated to be 920 billion today. Population of India, India की जो पॉपुलेशन है, जनसंख्या है, वो आज की तारीख में 920 मिलियन है, more than the entire population of Africa and South America. यानी कि अगर हम पूरे के पूरे अफ्रीका की या साउथ अमेरिका की पॉपुलेशन को जोड़ करके भी देखें, पुट टुगेदर, यानी दो देश की जनसंख्या को जोड़ के देखें और एक देश की जनसंख्या देखें तो वो ज़्यादा है। No one familiar with the condition in India would doubt that the hope of the people would die in their hungry hutments. यानी कि एक कोई भी इस बात से परिचित नहीं है इस परिस्थिति से कि भारत के अंदर इसमें कोई डाउट नहीं है कि hope of the people would die, कि इंसानों में जो उम्मीद है उस वो उम्मीद खत्म हो जाएगी, वो उम्मीद मर जाएगी इन देयर हंग्री हटमेट्स, उनके भूखे झोंपड़ियों के अंदर। यानी कि लोग ऐसा जीवन जी रहे हैं कि दो वक्त का खाना भी नसीब नहीं हो रहा और लोगों को इस बारे में कोई जानकारी भी नहीं है, और ऐसे जो लोग हैं उनकी जो उम्मीदें हैं वो उनकी झोंपड़ियों में दम तोड़ देंगी, वहीं पे भूखी मर जाएंगी। Unless population control is given top most priority, जब तक पॉपुलेशन कंट्रोल को, जनसंख्या नियंत्रण को टॉप मोस्ट, टॉप मोस्ट का मतलब हो गया सर्वाधिक प्रायोरिटी, प्रायोरिटी का मतलब होता है प्राथमिकता, सर्वाधिक प्राथमिकता इसे नहीं दी जाती, वरीयता इसे नहीं दी जाती। यानी कि आज की तारीख में जब ये लिखा गया, सबसे पहला कंसर्न उनका जो था वो यही था कि पॉपुलेशन कंट्रोल होनी ही चाहिए। For the first time in human history we see the transcending concern. पहली बार मानव इतिहास में हम लोग देख रहे हैं कि सीमा से अधिक बढ़ती हुई चिंताएं दिखाई दे रही है। The survival not just of the people but of the planet.
जीवित रहना या फिर सर्वाइव करना, जीवित रहना ना केवल लोगों का बल्कि इस पृथ्वी का, इस ग्रह का भी। We have begun to take a holistic view. Holistic view last time भी बताया था। तो हम लोगों ने एक होलिस्टिक व्यू को लेना शुरू कर दिया है of the very basis of our existence, जो कि बहुत ही ज्यादा मूलभूत है हमारे अस्तित्व में होने का, हमारे अस्तित्व में होने का बहुत ही मूल है। The environmental problem does not necessarily single our demise, it is our passport for the future. यानी कि एनवायरमेंट की जो समस्याएँ हैं, पर्यावरण की जो समस्याएँ हैं, ये निश्चित तौर पर, ये समस्याएँ जो हैं ये निश्चित तौर पर सिंगल हमारे मृत्यु के लिए नहीं है कि भाई आज हम मर जाएँगे, ऐसा नहीं है। चलो आज हम मर भी गए कोई दिक्कत नहीं, आने वाली जनरेशन के बारे में। तो passport, it is our passport for the future. यानी कि ये जो समस्याएँ हैं ये आज अगर हम इनको काबू में नहीं करेंगे, आज कंट्रोल नहीं करेंगे, तो ये बदल करके और बढ़ करके हमें फ्यूचर में और ज़्यादा दिखाई देंगी और ज़्यादा समस्या हमारे लिए पैदा होगी। यहाँ पे बात मानव की नहीं है। बहुत सारे बच्चे बोलेंगे, बोले हम तो मर जाएँगे, उससे क्या दिक्कत है, फिर बाद में कुछ भी होता रहे। बात मानव की नहीं है, बात मानव जाति की है। यानी कि ये सारी समस्याएँ अगर आज इनका समाधान नहीं किया गया तो ये आगे जाकर के भविष्य में और ज़्यादा समस्याएँ पैदा करेंगी। The emerging new world vision has ushered in the era of responsibility, यानी कि ये जो नया उभरता हुआ जो संसार है उसका जो विजन है, उसका जो नजरिया है, हैज अशरेडेड इन, ये लेकर के आगे आए हमें द एरा ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि जिम्मेदारियों के युग में। It is a holistic view, ये एक होलिस्टिक व्यू है, एंड इकोलॉजिकल व्यू, एक इकोलॉजिकल यानी कि सभी जीवों को एक साथ देखने वाला व्यू है। Seeing the world as an integrated whole rather than a dissociated collection of parts. ठीक है, तो seeing the world as an integrated यानी कि पूरे के पूरे समाज नहीं, पूरे के पूरे दुनिया को एक रूप में देखना जरूरी है, एक होल, एक संपूर्णता के रूप में देखना जरूरी है, रेदर देन एट डिसोसिएटेड, बलाय बल्कि एक छोटे छोटे खंड में देखना। अब क्या होता है, कई बार ये कलेक्शंस ऑफ पार्ट यानी कि अलग अलग चीज़ों का कलेक्शन है, अलग अलग पार्ट्स का कलेक्शन है। <clears throat> इसको ये मेरी भाषा में समझो, साधारण भाषा में समझो। अगर किसी भी गैस की वजह से, जहरीली गैस की वजह से समस्या हो रही है पूरी की पूरी पृथ्वी के वातावरण को, तो हम क्या मानते हैं कि यार जर्मनी कर रहा है, जर्मनी जाने उसका काम जाने, हमारे क्या मतलब।
जब पृथ्वी खत्म होगी ना तो केवल जर्मनी खत्म नहीं होगा, सारे निपटेंगे। तो इसलिए ऐसा मत सोचो कि यार बाकी दुनिया तो इतना प्रदूषण कर रही है, हम भी कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, है ना। ऐसा इस विचारधारा से दुनिया नहीं चलती, ठीक है। किसी ना किसी को शुरुआत करनी होती है, किसी ना किसी ने शुरुआत की भी है, लेकिन उस चीज़ को आगे बढ़ा करके कंटिन्यू रखना या उसको और बेहतर करना, ये तो हमारी जिम्मेदारी है। ऐसा यहाँ पर बताया जा रहा है कि दुनिया को अलग-अलग टुकड़ों में मत देखो, ये दुनिया एक है, ये पूरा वन पीस में इसको देखो। Parts of collection, collection of parts नहीं है कि अलग-अलग चीज़ों को मिला करके जोड़ दिया, नहीं, वो पहले से एक है और हम उसका एक छोटा सा हिस्सा है, ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, industry has the most crucial role to play in this new era of responsibility. Industries यानी कि औद्योगिक जितने भी क्षेत्र हैं उन्हें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभानी है इस नए युग के अंदर, जो कि युग है किसका, जिम्मेदारियों का या रेस्पॉन्सिबिलिटीज का। What a transformation would be affected if more businessmen shared the view of the chairman of DuPont, Mr. Edgar S. Woolard, who, अब ये chairman D U point mister Edgar S Woolard जो हैं, जो कि, अ, डी यू पॉइंट के, डी यू पॉइंट के चेयरमैन हैं, जगह का उसका नाम है, संस्था का नाम है। तो देखते हैं कि क्या कायाकल्प या क्या ट्रांसफॉर्मेशन उन्होंने किया, वुड बी इफेक्टेड, क्या ट्रांसफॉर्मेशन या क्या कायाकल्प प्रभावित करेगा अगर ज़्यादा से ज़्यादा बिजनेसमैन इनके पॉइंट ऑफ व्यू को Share करते हैं, जो कि मिस्टर एडगर एस वुलार्ड ने किया है। तो इन्होंने, और ये किसके संस्थापक हैं, ड्यूपॉन्ट के संस्थापक हैं, हु जो कि फाइव इयर्स अगो, पाँच साल पहले declared himself to be the company's chief environmental officer. उन्होंने अपने आप को क्या घोषित कर दिया कि मैं अब कंपनी का चेयरमैन तो हुई हूं, साथ ही साथ मैं अपनी कंपनी का चीफ एनवायरमेंटल ऑफिसर भी हूं, यानी कि पूरा का पूरा जो एनवायरमेंट है उसका ध्यान रखने की जिम्मेदारी भी मेरी है। He said, उन्होंने कहा, our continued existence as a leading manufacturer, हमारी, हम जिस तरीके से एग्जिस्टेंस है, हम जिस तरीके से अस्तित्व में हैं कि लगातार हम एक लीडिंग यानी कि सबसे प्रमुख मैन्युफैक्चरर यानी कि निर्माता बने हुए हैं, requires that we excel in environmental performance. इसमें हमें ज़रूरत है कि हम लोगों को उत्कृष्ट या हमें बेहतर होना चाहिए एनवायरमेंटल परफॉर्मेंस में भी। यानी कि इनका विचारधारा ऐसी है कि अपना खाया अपना पेट भरा, वो विचारधारा नहीं है कि मेरा पेट भर गया ना, ज़माना भूखा है मुझे क्या, वो विचारधारा नहीं है। ये कहते हैं कि अगर हम नेतृत्व कर सकते हैं, अगर हम लीडिंग पोजीशन में हैं निर्माता के या निर्माण करने के, तो प्रकृति का ध्यान रखना भी सबसे पहली हमारी ही जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि बाकी लोग किसको फॉलो करेंगे, जो लीडर होगा उसको फॉलो करेंगे। Of the, of all the statements made by Margaret Thatcher, Margaret Thatcher जो है उन्होंने जितने भी स्टेटमेंट्स, स्टेटमेंट्स जितने भी उन्होंने वाक्य कथन कहे हैं during the year of her prime ministership, अपने प्राइम मिनिस्टरशिप के साल में, नन हैज पास्ड, उनमें से कुछ भी पास नहीं हुआ। So decisively into the current coin of English uses as her felicitous words, यानी कि उनमें से देखो किसी भी चीज का प्रयोग यहाँ पर नहीं किया गया। फेलिसिटियस यानी कि इस उपयुक्त या सटीक शब्दों में उसका प्रयोग कहीं पर भी नहीं किया गया है। No generation has free hold on this earth, कोई भी ऐसी जनरेशन या कोई भी ऐसी पीढ़ी नहीं है जिसका फ्री होल्ड हो, यानी कि पूर्णतः अधिकार हो इस पूरी पृथ्वी पर कि भाई ये पृथ्वी तो हमारी है, इस पृथ्वी पर हमारा ही अधिकार है। All we have is a life tenancy, हमारे पास जो हमारा जीवन है यहाँ पर इस पृथ्वी पर वो एक किराएदार के रूप में है, with a full repairing lease, जो कि फुल रिपेयरिंग लीज पे है। रिपेयरिंग लीज मतलब कि हमें ये पृथ्वी दी गई है किराए पे और हमें इसके अंदर जो भी टूट फूट होगी या जो भी खराबी होगी उसको सही करने की जिम्मेदारी हमारी है, ठीक है, वही किराया है, ठीक है, कि इस पृथ्वी पर रहने का किराया क्या है कि इस पृथ्वी को जो भी खराबी हो रही है पृथ्वी पर हमारी वजह से उसे ठीक भी हम ही कराएँगे, यही जिम्मेदारी है। In the words of Lester Brown, we have not inherited this earth from our forefathers, we have borrowed it from our children. बहुत शानदार, बहुत ही बढ़िया बात कही। अगर मिस्टर लेस्टर ब्राउन के शब्दों में हम लोग देखें तो वो कहते हैं कि हम लोग जो हैं उत्तराधिकारी नहीं है इस पृथ्वी के जो कि हमारे पूर्वजों ने हमें दी हो। ऐसा नहीं है कि हमारे पूर्वजों ने हमें ये पृथ्वी दी है और हम इसके उत्तराधिकारी हैं। वी हैव बोरोड इट, हमने इसे उधार लिया है। हमने कैसे लिया है? इसे उधार लिया है फ्रॉम आवर चिल्ड्रन, अपने बच्चों से। बच्चों का मतलब यहाँ क्या हो गया? नेक्स्ट जनरेशन, यानी कि हमारी नेक्स्ट जनरेशन से हमने इसे उधार लिया है, हमारे जो पूर्वज हैं हमें दे के नहीं गए हैं। तो बहुत अच्छी विचारधारा है। जब ये विचारधारा रहेगी तो हम हर चीज़ का ध्यान रखेंगे, क्योंकि हमने तो उधार लिया है, हमें वापस इसे लौटाना पड़ेगा समय पर। ठीक है गाइस, तो आई होप आप लोगों को आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आया होगा और अच्छे से एंजॉय भी किया होगा आप लोगों ने। तो गाइज इस लेक्चर के अंदर बेसिकली जो एनवायरनमेंट है, एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स है, इन सारी चीज़ों के बारे में बताया गया है। और मुझे एक चीज़ आप लोगों से जाननी है, बहुत मेरी इच्छा है कि मैं, अ, वो चीज़ आप लोगों से ही पूछ लूँ, आप लोग मुझे कमेंट में बता पाएँ। तो एक छोटी सी चीज़ मुझे ये बताइए आप लोग कि भारत में, इंडिया में जो संविधान है उस संविधान के अंदर वन तथा वन्य जीव रक्षा, वन तथा वन्य जीव रक्षा लिख लेता हूं, से संबंधित एग्जैक्टली क्या कहा गया है। मुझे चाहिए कि एग्जैक्टली सर इस आर्टिकल में ये बात लिखी गई है। मैं चाहता हूं कि ये आप लोग एक बार पता लगा करके एक बार मुझे बताओ, ठीक है गाइस। सो आई होप इसको करने में बड़ा मजा आने वाला है। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye, see you.